नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं लेकर आया हूँ एक ओल्ड पेपर जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है और उसके क्वेश्चन काफ़ी स्टैंडर्ड हैं और मुझे लगता है कि ये आपके जो आने वाले आगामी परीक्षाएँ हैं like as TGT, UPTGT, NVS, DSSB, उसमें काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे, इसलिए मैं ये प्रश्न आपके सामने लेकर आया हूँ। दोस्तों इसमें 130 प्रश्न हैं और इन प्रश्नों को हम दो से तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे और धीरे-धीरे इनको अच्छे से समझेंगे, क्योंकि मैं समझता हूं यदि आप इन प्रश्नों को अच्छे से सॉल्व करेंगे और आपको लगेगा कि हाँ ये काफ़ी अच्छे प्रश्न हैं, यदि आपकी तैयारी होगी तो ये प्रश्न काफ़ी आपको इजी लगेंगे। यदि तैयारी नहीं है और आपने रिवीजन भी नहीं किया तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल खड़े कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का पहला प्रश्न। दोस्तों पहला प्रश्न है, एक संतुलित आहार कैसा होता है? बात की जा रही है यहाँ पर बैलेंस डाइट की। बैलेंस डाइट में ऐसी डाइट होनी चाहिए जिसमें हमारे छः के छः तत्व होने चाहिए। पहला हमारा carbohydrate, protein, fat, vitamin, mineral, water, ये छः चीज़ें होनी चाहिए। तो यहाँ पर जो ऑप्शंस बन रहा है सभी आवश्यक खाद्य तत्वों से मिलकर बनता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर सही है, जो हमारा बैलेंस्ड डाइट होता है उसमें सभी आवश्यक तत्व मिलने चाहिए। इसके बाद जो हमारा अगला प्रश्न था, एम ऑफ स्पोर्ट ट्रेनिंग, खेल प्रशिक्षक का मुख्य उद्देश्य क्या है? दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि स्पोर्ट ट्रेनिंग यानी खेल प्रशिक्षण का जो मुख्य उद्देश्य है gaining of top form in competition, प्रतियोगिता के समय टॉप फॉर्म हासिल करना स्पोर्ट ट्रेनिंग का मुख्य उद्देश्य है। इसके बाद जो हमारा अगला प्रश्न आया था पेपर में, भारत में खिलाड़ी को दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार, which is the highest sports award given to athlete in India. तो आप सभी लोग समझते हैं मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। दोस्तों आप लोग जानते हैं कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर टू करेक्ट है। इसके बाद बात की जा रही है हैंडबॉल खेल के एक हाफ के लिए कितना समय निर्धारित किया गया है। तो आपको बता दें कि जो हैंडबॉल का खेल है, अगर मैन की बात करते हैं तीस मिनट का एक हाफ होता है और यहाँ पर जो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही होगा, तीस मिनट।
इसके बाद जो अगला क्वेश्चन आया था, भारत में महिला खेल उत्सव पहली बार कब मनाया गया? The women sports festival was first introduced in India. तो आप सभी लोग जानते हैं महिला खेल दिवस 1975, 1975 को मनाया गया। दोस्तों ये क्वेश्चंस काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं और काफ़ी अच्छे हैं, इसलिए मैं इनको आपके सामने लेकर आया हूँ। तो क्वेश्चंस को समझिएगा और एक एक सॉल्व करिएगा, काफ़ी अच्छा आपको लगेगा। इसके बाद मैच द वर्ल्ड आया है, निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए। यहाँ पर चार एक्सरसाइज दी हैं और इन एक्सरसाइज से रिलेटेड मसल्स दी हैं। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर थर्ड है। फर्स्ट का थर्ड से, सेकंड का फोर्थ से, थर्ड का फर्स्ट से एंड जो हमारा फोर्थ है डम्बल फ्लाई, डम्बल फ्लाई हमारे जो पेक्टोरियस मेजर होता है उससे रिलेटेड मसल्स वर्क करती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री सही है। गाइस थोड़ा सा समय का भी ख्याल करना पड़ता है क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए, इस कारण जल्द से जल्द आपको वीडियो में क्वेश्चंस कराने पड़ते हैं। स्विमिंग में भारत से ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले तैराक हैं। स्विमिंग में भारत से ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले तैराक हैं जो आप सभी लोग जानते हैं, ऑप्शन नंबर फोर साजन प्रकाश। साजन प्रकाश एक ऐसे ओलंपिक खिलाड़ी हैं जो ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई हुए हैं स्विमिंग में। इसके बाद समर ओलंपिक में भारतीय ध्वजवाहक बनने वाली पहली महिला कौन है? तो आप यहाँ पर देख सकते हैं option number two Shiny Abraham Wilson पहली महिला हैं जो समर ओलंपिक में भारतीय ध्वजवाहक बनी थी। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई, यानी उसकी वर्षगांठ कब होती है? तो आप सभी लोग जानते हैं 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को भारतीय खेल प्राधिकरण का गठन किया गया था। इसके बाद ये प्रश्न Rajasthan state sports council of का गठन कब हुआ? तो 1957 को हुआ। इसके बाद अगला प्रश्न है, किस प्रकार के फ्रैक्चर्स में हड्डी नहीं टूटती है? तो option number two green stick fracture में हड्डी नहीं टूटती है। ये सभी फ्रैक्चर के पार्ट हैं, जो सिंपल फ्रैक्चर होता है, ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर होता है, कंपाउंड फ्रैक्चर होता है, ट्रांसवर्स फ्रैक्चर नहीं होता है दोस्तों। इसके बाद जो हमारा अगला प्रश्न है, एनोरेक्सिया नर्वोसा क्या है? दोस्तों बता दें कि ये जो ऑप्शन नंबर बी खाने का विकार यानी ईटिंग डिसऑर्डर है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर दो सही है। इसके बाद अगला प्रश्न है, श्वसन क्रिया, हृदय गति व रक्तचाप को निम्न में से कौन नियंत्रित करता है? तो आपको मालूम है कि ऑप्शन नंबर फोर मेडुला जो है हमारा श्वसन क्रिया, हृदय गति और रक्तचाप को नियंत्रित करता है। इसके बाद जो अगला प्रश्न है, इनमें से किस खिलाड़ी को सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न दिया गया? तो जो भारत रत्न है अभी तक मात्र सचिन तेंदुलकर को ही भारत रत्न दिया गया है। इसके बाद वर्तमान में मनोविज्ञान को कैसे परिभाषित किया गया है? तो मनोविज्ञान को परिभाषित किया गया है the science of behaviour and mental process, व्यवहार और मानसिक प्रक्रियाओं का विज्ञान ही वर्तमान में मनोविज्ञान की परिभाषा है। ऑप्शन नंबर ए सही है। इसके बाद जो अगला प्रश्न है, निम्न में से क्या संगठन के सिद्धांतों के विरुद्ध है? तो option number four overlapping of authorities, अधिव्यापी प्राधिकरण, ये संगठन के सिद्धांतों के विरुद्ध है। इसके बाद अगला प्रश्न है, एक प्राचीन विज्ञान जो शरीर, मस्तिष्क और आत्मा में सामंजस्य स्थापित करता है, तो ऑप्शन नंबर ए योग। और इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, किन रक्त कोशिकाओं से एंटीबॉडी का स्रावी होता है? तो आप सभी को लोग को मालूम है ऑप्शन नंबर थ्री लिम्फोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स रक्त कोशिकाओं से एंटीबॉडी का स्राव होता है। इसके बाद निम्न में से कौन सी अवधारणा आधुनिक शारीरिक शिक्षा की वास्तविक प्रकृति को दर्शाती है? तो फिजिकल ट्रेनिंग, फिजिकल ट्रेनिंग ही हमारी शारीरिक शिक्षा की वास्तविक प्रगति को दर्शाती है। इसके बाद यहाँ पर रिसर्च से क्वेश्चन लिया गया है जो कि आपके सिलेबस में नहीं है यूपी टीजीटी के अकॉर्डिंग, तो ये क्वेश्चन को मैं स्किप करता हूँ। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ दिमाग रहता है, तो ऑप्शन नंबर सी अरिस्टोटल, जिसे हम बोलते हैं अरस्तु ने कहा था कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ दिमाग रहता है। आप लोग इसे लर्न कर लीजिए, जो हमारा यूपी टीजीटी है वो ऑप्शन नंबर सी इसे मानता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, दीर्घकालीन व्यायाम का हृदय प्रणाली पर पड़ने वाला प्रभाव क्या है? तो यहाँ पर जो cardiac hypertrophy, increase stroke volume, increase number of capillaries, उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ एबव यहाँ पर दीर्घकालीन व्यायाम हृदय प्रणाली पर पड़ने वाले प्रभाव हैं, तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही हो जाएगा। इसके बाद what is most important factor when looking for a camping spot, शिविर स्थल के चयन में सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? तो बता दें दोस्तों, स्थान, लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों शिविर स्थल के लिए। और इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, angular motion of a joint is also known as, संधि को कोणीय गति के नाम से भी जानते हैं, तो आप रोटेशन, रोटेशन को ही हम लोग कोणीय गति के रूप में जानते हैं। इसके बाद जो अगला प्रश्न है, रक्त डोपिंग एरिथ्रोपोइटिन के साथ एक खिलाड़ी के प्रदर्शन में किस प्रक्रिया में सुधार लाता है? जो रक्त डोपिंग है आप सभी लोग जानते हैं, रक्त में लाल रुधिर कणिकाओं की मात्रा को बढ़ाता है। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही है।
दोस्तों, यदि आप लोग चाहते हैं कि इसके आगे के भी प्रश्न आपको सॉल्व करने को मिले तो आप लोग कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।